असम बीते कई दिनों से भारी बारिश और बार की चपेट में सेना और अर्धिसेनिक बल राहत और बचाव कारिय में लगे हैं SDRF, NDRF की टी में लगी हैं लेकिन असम में आई भारी बार से जन्जीवन अस्यस्त है दिबरूगर चहर में लगातार बारिश होने के कारण बार का पानी CRPF क्यांप में घुजगा बहुत चारे खर में पानी घुजगा है बहुत चारे लोग तो गाव के 80 बर्शन लोग तो दूस्ती जगाश सीफ्ट हो गया है अभी तो खाने के लिए कुछ नहीं है बहुत चारा दिक्कद हो रहा है अभी सेना और अर्ध स्यानिक बलों को राहत और बचाव कारी में लगाया गया है लगातार हो रही बारिश से असम के डिबरुगण में CRPF क्याम की मुसीवते बढ़ गई है केंद्री रिजर्फ पुलिस बल की 171 बटालियन के कैम्प में पानी भर दिया है जिसके चलते जवानों की वैर्गों में पानी पहुँच गया इसके बाद जवानों को कैम्प खाली करके बाहर जाना पड़ा है प्रमपुत्र गोपिली तिसांग और बुरहीडी हिंग जैसी नदियां अभी भी कई जगे पर खत्रे के निशान से उपर बह रही हैं हालां कि कुछ नदियों का जलस्तर घटा भी है हसम में सावचतिक जीबन पूरी तरह से ठाप दे लिया है पीबर है सब पाने में गया है और हमारा खम बुप शुका है अब तो यह रूठी हमारा घ़र बन चुका है सेलचर शहर में लोगों के स्थिपी सबसे खराब है जहाँ साफ पानी का सकट है लोगों के पास कीने के लिए पानी नहीं अटा लेबल से बाल की वज़े से 50,714 हेक्टियर की फसल को भी नुकसान हुआ है सिचाई करने वाली नहरों को नुकसान हुआ है लांखों की तादाद में घरेलू जानवरों को भी परिशानी उठानी पर रही है SDRF और NDRF की टीमें लगातार राहत और बचापकार में चुटी हुई तीन फिट, चार फिट ऐसे हाईवे के उपर में तो दो फिट करके है हमारा घर में तो हम घुज नहीं सकते खर में पज़ा नहीं सकते हम सब कैम उठा के हाईवे पे कैम लगा दिया है अभी 5-6 दिन हो गया गाव में बहुत परिश्चिती बहुत गंबीर है भी गाव का आडमी सरक में आने के लिए बहुत रेडी है और रेडी और पुरा राष्टा में पुरा भरा हुआ उधर भी पुरा भरा हुआ है डूटी से आ रहा हूँ तो इसकूल भी बंद हो गया है पानी के बबजुट वो इसकूल बंद दे दिये गया लोकल एडमिनिस्टेशन ने इसकूल बगएरा बंद कर दिया क्योंकि इसकूल हमें ज़्यादा पानी हो गया इसलिए बच्चो इसकूल नहीं जा पा रहा है और इधर में क्या हूँ नेशनल आइवेर नंबर 15 में अभी काफी पानी है इसलिए हम लोग को बास उसने ही मिला घर जाना है तो इसलिए बाइक में ही सावार होके जा रहा हूँ दोख्षान हुआ अभी इस गाउ में जना हंखाब 6-7 थाउजेंट है और इहामें पानी ज्यादा हुआ एक कोकल से एक बुख हुआ और इहामें जो नाव का कोई बेवस्ता नहीं भुख हो गया इसलिये हम कैसे रहेंगे हमने इक समझ गया जब लोग आए इसलीए पानी कोई बार रहा है तो स्कुल कॉलेज है और नदों दी भी बार रहा है इसकुल कलेज बन हो गया है कारी मता सनने के लिए रूद भी क्लोज हो गया है पानी के लिए शुप का लोग को पोब्लेम हो रहा है, कोई निकल नहीं सकता है, कोई ओफिस नहीं जा सकता है, हम लोग का ये दुकान है, पुरा पानी है, अनर्ब में खूस के भूट सबन खरब हो गया, फ्रीज बगरा सुप खरब हो गया, इसलिए हम क्या उपए है, मेरा पान का पत्ता भी खरब हो रहा है इसलिए हम निकल के आया है। पूरा बोट डिक्दर ही हो रहे है।